बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैथ्स class 10 में एक्सरसाइज है 20.3, exercise 20.3 कर रहे हैं हम। 20.3 का क्वेश्चन 1, 2 और 3 मैं आपको करवा चुकी हूँ। आज मैं आपको कराऊंगी क्वेश्चन नंबर 4। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या है, find the value of m if, इसके हमारे पास दो क्वेश्चन दिए हुए हैं। पहले में हमें इक्वेशन गिवन है, the roots of the equation x square minus five x plus two m is equals to zero differ by one, यानी कि हमने पहले रूट्स निकालने हैं और उन्होंने कहा है जो रूट्स, रूट्स का जो डिफरेंस है वो 1 आएगा। ठीक है, तो हम इसको कंडीशन को अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम रूट्स फाइंड कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 का पार्ट 1 हम स्टार्ट करते हैं। इक्वेशन हमें गिवन है x square minus five x plus two m is equals to zero और कंडीशन हमें गिवन है डिफर बाय 1, यानी रूट्स का डिफरेंस जो वो 1 आना है। तो हम सबसे पहले ए बी सी निकाल लेते हैं। एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, 1 है, तो a will be equals to 1 हो जाएगा। ठीक है, और एक्स के साथ क्या है, माइनस फाइव है, तो बी क्या हो जाएगा हमारे पास, b will be equals to minus five और टू एम जो है वो सी है, कांस्टेंट है, इसके साथ कोई कोएफिशिएंट नहीं है हमारे पास, तो c is equals to two m हो जाएगा। अब सबसे पहले हम सम ऑफ रूट यानी अल्फा प्लस बीटा फाइंड कर लेते हैं। Alpha plus beta will be equals to minus b upon a होता है। Alpha plus beta will be equals to minus ऐसे उतारा, बी की वैल्यू है माइनस फाइव और ए की वैल्यू है 1। अल्फा प्लस बीटा हमारे पास आ गया minus minus plus five, five को 1 से डिवाइड करें 1 ही आता है। यहाँ पे हम निकाल लेते हैं product of root, alpha multiply by beta will be equals to c upon a. Product of root will be equals to c की वैल्यू है टू एम, ए की वैल्यू है 1, तो हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ रूट आ गया टू एम। रूट्स हमने निकाल लिए, रूट्स निकाल के अब हम कंडीशन अप्लाई करेंगे। कंडीशन हमारे पास क्या गिवन है, डिफर बाय 1। इसका मतलब क्या हुआ कि रूट्स का जो डिफरेंस है वो कितना है, वो 1 है। तो हम लिख देते हैं अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, हम लिखते हैं गिवन कंडीशन इज, कुछ भी लिख सकते हैं, ये हमारी उस पर है, मर्जी पर है। Given condition is, given condition है हमारे पास कि रूट्स का डिफरेंस यानी कि alpha minus beta will be equals to 1, ये 1 है हमारे पास। अब क्या करेंगे हम नेक्स्ट स्टेप पे स्क्वायर कर देंगे इसको, स्क्वायर बोथ साइड्स, दोनों साइड्स को स्क्वायर कर देंगे। तो अल्फा माइनस बीटा पे भी होल स्क्वायर हो जाएगा और 1 पे भी होल स्क्वायर आ जाएगा। जब ये alpha minus beta whole square जो होता है, इसका जो हम फार्मूला ओपन करते हैं वो मैं आपको बताती हूँ किस फार्मूले से ओपन करते हैं, वो मैं यहाँ पे शो कर रही हूँ। A minus B whole square किसके बराबर होता है, A plus B whole square minus four A B के। ये हमने नाइन्थ क्लास में सीखा हुआ है बहुत अच्छी तरह से। तो इसकी जगह ए माइनस बी, ये जो ए है ये अल्फा हो जाएगा और बी जो है बीटा हो जाएगा। ठीक है, जहाँ जहाँ ए है वहाँ अल्फा लिख देंगे, जहाँ जहाँ बी है वहाँ बीटा लिख देंगे। तो a alpha minus beta whole square की जगह पे क्या आ जाएगा, alpha plus beta whole square minus four a b. तो इसकी जगह पे इसका हम ये फॉर्मूला सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो alpha minus beta whole square की जगह आ जाएगा alpha square, sorry alpha plus beta का होल स्क्वायर minus four alpha beta, ठीक है। इस पूरे की जगह पे मैंने इसका फॉर्मूला खोल के लिख दिया इस फॉर्मूले से, और इज इक्वल्स टू वन पे स्क्वायर करेंगे तो वन ही आ जाएगा। अब हम इसके आगे इसके अंदर वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं। अल्फा प्लस बीटा की हमारे पास वैल्यू है और अल्फा बीटा की भी है, तो सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट की वैल्यू इसमें सब्सटीट्यूट कर देते हैं। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमारे पास क्या है, फाइव है, फाइव पे और इस पे स्क्वायर है, माइनस फोर ऐसे ही लिखेंगे, और अल्फा बीटा यानी प्रोडक्ट की वैल्यू है टू एम, यहाँ लिख देंगे two m is equals to one. Five का फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आ जाएगा, फाइव फाइव सा ट्वेंटी फाइव, फोर को टू एम से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फोर को टू एम से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस माइनस माइनस फोर टू ज़ा एट एम आ गया इज इक्वल्स टू वन। ये एट एम को इक्वल के दूसरे साइड पर ले जाते हैं, तो यहाँ माइनस है, इधर जाके ये प्लस हो गया। ये हमने किस लिए करा, इसलिए करा क्या, ताकि हमारा जो एम है वो प्लस में हो जाए, और ये जो वन है ये हम उठा के इस साइड पर ले आएंगे, यहाँ प्लस है यहाँ पे आके माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ मुझे लिखना चाहिए था, मैं इसको काट देती हूँ, दोबारा कर लेती हूँ। ट्वेंटी फाइव के पास जो वन है इक्वल के इस साइड पे इधर ले आएंगे, ये आ जाएगा हमारे पास प्लस वन था, यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। इक्वल डालेंगे और ये माइनस एट एम है ये इस साइड पर आ गया, इक्वल के दूसरे साइड पे ये हो गया प्लस एट एम, ठीक। इसके बाद हम ये देखते हैं ट्वेंटी फाइव में से वन निकाला, ट्वेंटी फोर आ गया, is equals to eight m आ गया। एम को यहाँ पे सेपरेट कर लेते हैं, एट यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, ट्वेंटी फोर के पास जाके डिवाइड हो जाएगा, तो हम यहाँ लिखते हैं m will be equals to twenty four अपनी जगह पर, ये मैंने सिर्फ राइट का लेफ्ट पे और लेफ्ट का राइट पे लिख दिया है ताकि हमारी इक्वेशन जो है ठीक नज़र आए। अब ये ट्वेंटी फोर के एट, एट जो है एम से मल्टीप्लाई हो रहा था, ट्वेंटी फोर के पास आ गया, आके डिवाइड हो गया, ठीक है। क्या हो गया, twenty four divided by eight, eight one ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, हमारे पास एम की वैल्यू आ गई थ्री। हमने एम की वैल्यू निकालनी थी, हमने एम की वैल्यू फाइंड कर ली, m is equals to three इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट टू करेंगे। इक्वेशन हमारे पास है x square minus eight x plus m plus two is equals to zero और कंडीशन हमें गिवन है डिफर बाय टू, यानी कि डिफरेंस ऑफ रूट जो है वो टू है, ठीक है। जब कंडीशन अप्लाई करेंगे तो मैं आपको बताऊंगी। अभी हम पहले ऐसे करते हैं, इसके सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट निकाल लेते हैं। उसके लिए हमें ज़रूरी है कि हम सबसे पहले निकालें कि ए बी सी क्या है। एक्स स्क्वायर के साथ कोएफिशिएंट वन है तो a will be equals to one हो जाएगा। एक्स के साथ कोएफिशिएंट माइनस एट है तो b will be equals to minus eight हो जाएगा। और एम प्लस टू जो है हमारा कांस्टेंट या सी है, c is equals to m plus two पूरा उतारेंगे हम, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं यहाँ पे सम ऑफ रूट्स और इधर निकालेंगे हम product of root. Sum of root यानी alpha plus beta will be equals to क्या होता है, minus b upon a. Alpha plus beta will be equals to minus का साइन ऐसे ही उतार लिया और बी की वैल्यू क्या है माइनस एट, ब्रैकेट में माइनस एट लिख लिया, ए की वैल्यू है वन, ठीक है।
Alpha plus beta will be equals to minus minus plus eight, eight को वन से डिवाइड करा एट ही आएगा, ठीक है। अब हम ये इसको लिख लेते हैं, प्रोडक्ट ऑफ रूट यानी alpha beta will be equals to alpha multiply by beta will be equals to C upon A, ठीक है। यानी कि product of root will be equals to C की वैल्यू हमारे पास क्या है, एम प्लस टू और ए की वैल्यू है वन, तो हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ रूट आ गया एम प्लस टू, क्योंकि हमने वन से डिवाइड करेंगे वही आएगा। अब हम करेंगे, अप्लाई करेंगे कंडीशन। इसमें हमें गिवन कंडीशन है डिफर बाय टू, यानी रूट्स का डिफरेंस जो है वो टू आना है। तो हम लिख लेते हैं गिवन कंडीशन इज, गिवन कंडीशन हमारे पास है alpha minus beta will be equals to two, यानी दोनों रूट्स का डिफरेंस वो टू है। तो अब हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर बोथ साइड, दोनों साइड्स को स्क्वायर कर देंगे। जब हम स्क्वायर कर देंगे तो अल्फा माइनस बीटा इस पे भी होल स्क्वायर हो जाएगा और टू पे भी होल स्क्वायर हो जाएगा। Alpha minus beta whole square हम उसी फॉर्मूले से खोलेंगे जैसे हमने पार्ट वन में खोला था। यहाँ हम मेंशन भी कर सकते हैं कि L A minus B whole square is equals to A plus B whole square minus four A B होता है, ठीक है। ये हमारे पास यहाँ हम लिख देते हैं, ये फॉर्मूला है हमारे पास। जहाँ ए है वहाँ अल्फा आ जाएगा, जहाँ बी है वहाँ बीटा आ जाएगा। तो इस फॉर्मूले को हम alpha minus beta whole square को इस फॉर्मूले से ओपन कर लेते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, alpha plus beta whole square minus four A B, ठीक है। इसकी जगह पे हमने ये फॉर्मूला ओपन कर दिया, तो ये इसके स्क्वायर हो गया इज इक्वल्स टू टू पे भी स्क्वायर है तो टू टू ज़ा फोर, इधर भी स्क्वायर हो गया, इस फॉर्मूले का स्क्वायर हो गया, ये ऐसा बन गया, और टू पे स्क्वायर हो गया, ये फोर बन गया। अब जो है इसके अंदर अल्फा प्लस बीटा यानी सम ऑफ रूट, और यहाँ मैंने ए बी लिख दिया, इसको हम अल्फा बीटा ही लिखेंगे, ठीक है। इधर हम प्रोडक्ट ऑफ रूट और यहाँ सम ऑफ रूट सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमारे पास क्या है, एट है, एट पे स्क्वायर कर देते हैं, माइनस फोर उतार लेते हैं, और अल्फा बीटा की वैल्यू क्या है हमारे पास, M plus two, M plus two है, ब्रैकेट में लिखेंगे क्योंकि दो वैल्यूज़ हैं, जब भी दो वैल्यूज़ होते हैं उनको हम ब्रैकेट में लिखते हैं, बट हमारा गलत हो जाता है सॉल्यूशन। एट को स्क्वायर कर देंगे तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर आ गया हमारे पास। ये माइनस फोर को पहले एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, plus minus minus four M. अब माइनस फोर को प्लस टू से करेंगे तो plus minus minus four to ज़ा एट आ जाएगा। देखिए ये प्लस सिक्सटी फोर है, ये माइनस एट है, प्लस सिक्सटी फोर में से एट माइनस कर दें हमारे पास आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, फिफ्टी सिक्स।
Minus four m is equals to four. ये फोर भी इधर ले आए, ऐसा फोर को जो है इक्वल से इस साइड पर ले आए और एम को, फोर एम को जो है इस साइड पर ले जाएं, ठीक है। देखिए फोर एम माइनस में है ना, इसको इक्वल के दूसरे साइड पर ले जाएं और ये जो प्लस फोर है वो इस इक्वल के इस साइड पर ले आए। तो फिफ्टी सिक्स ऐसे ही उतार लेते हैं, प्लस फोर फिफ्टी सिक्स के पास आ गया इक्वल के इस साइड पे, ये हो जाएगा minus four is equals to minus four m, इस इक्वल के दूसरे साइड पे चला गया, इस साइड पे चला गया, ये हो गया प्लस फोर एम, ठीक है। प्लस वैसे लिखने की ज़रूरत नहीं होती। फिफ्टी सिक्स में से फोर निकालें, हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा fifty two is equals to four m हो गया। अब ये करते हैं हम कि एम को यहाँ सेपरेट कर लेते हैं, इस साइड को मैं इस साइड पर लिख रही हूँ और इसको इस साइड पर लिखूंगी। फोर एम था, फिफ्टी टू अपनी जगह पर ही है, एम के साथ फोर जो था वो मल्टीप्लाई हो रहा था, फिफ्टी टू के पास आके इक्वल के इस साइड पर आके डिवाइड हो गया। तो हमारे पास क्या आ गया, इसको हम अगर सिंप्लीफाई करते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन हमारे पास आ जाएगा। फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा twelve, m will be equals to thirteen. तो हमारे पास आंसर आ गया, answer is equals to thirteen. Question number five का पार्ट वन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें कहा है find the value of k, the roots of the equation on five x square minus seven x plus k minus two is equals to zero, satisfy the relation two alpha plus five beta is equals to one. तो ये तो हमें quadratic equation दी है और ये हमें दिया है इन्होंने कंडीशन, तो ये कंडीशन हम अप्लाई करेंगे। देखिए अब इस कंडीशन के अंदर आपको एक चीज़ क्लियर दिखाई दे रही है, इन्होंने हमें अल्फा दिया है सिर्फ और सिर्फ बीटा दिया है, ठीक है। तो इसलिए हमें सिर्फ अल्फ़ा की वैल्यू इसमें निकालनी पड़ेगी। मैं आपको करवा के समझाती हूँ, इंशाअल्लाह ताला आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम रूट्स निकाल लेते हैं ना, इसके सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट निकाल लेते हैं। एक्स स्क्वायर के साथ जो कोएफिशिएंट है वो है फाइव, यानी a is equals to five हो गया, और एक्स के साथ कोएफिशिएंट है माइनस सेवन, यानी b will be equals to minus seven, और के माइनस टू जो है वो कांस्टेंट है, c will be equals to k minus two. ये हमने सब वैल्यूज़ लिख ली। इसके बाद हम निकाल लेते हैं सम ऑफ स्क्वायर और रूट ऑफ स्क्वायर। तो सम ऑफ स्क्वायर यानी alpha plus beta will be equals to minus b upon a. तो alpha plus beta will be equals to minus का साइन ऐसे उतारेंगे और बी की वैल्यू है माइनस सेवन, ब्रैकेट पे माइनस सेवन लिख लेंगे। ए की वैल्यू है फाइव, फाइव लिख लिया। तो अल्फा प्लस बीटा यानी sum of root will be equals to minus minus plus seven upon five, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। अब ये देखिए कि हमें इसके इस कंडीशन के लिए सिर्फ अल्फा की वैल्यू चाहिए, तो हम यहाँ पे अल्फा को अकेला कर देते हैं। बीटा जो है वो अल्फा के साथ प्लस हो रहा है, इक्वेशन के दूसरी साइड पे जाके माइनस हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, अल्फा को सेपरेट कर लेते हैं। सेवन अपॉन फाइव इधर है, बीटा जो है इक्वेशन की दूसरी साइड पे चला गया, प्लस बीटा से हो गया माइनस बीटा, ये हमारी अल्फा की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब हम निकाल लेते हैं इधर product of root, alpha multiply by beta will be equals to c upon a, ठीक। Alpha beta will be equals to Product of root will be equals to c की वैल्यू है के माइनस टू और ए की वैल्यू है फाइव। तो ये हमारे पास अल्फ़ा बीटा की वैल्यू आ गई। इसको अभी हम आगे यूज़ करेंगे। अभी हम ये करते हैं, कंडीशन अप्लाई करते हैं। हमने दोनों वैल्यूज़ निकाल ली, तो हम करते हैं अप्लाइंग द गिवन कंडीशन या अकॉर्डिंग टू द कंडीशन, ठीक है। Applying the given condition, given condition हमारे पास क्या है, two alpha plus two beta will be equals, sorry five beta है, with five beta will be equals to one. यहाँ पे हम फाइव कर देते हैं, ठीक है। Two alpha plus five beta is equals to one. तो अब हम यहाँ पे अल्फ़ा की जो हमने यहाँ वैल्यू निकाली थी ना, ये वैल्यू इसमें सब्सटीट्यूट कर देंगे। हम लिखेंगे टू और अल्फ़ा की जगह हम लिख देंगे सेवन अपॉन फाइव माइनस बीटा, ठीक है। पूरे अल्फ़ा की वैल्यू जो ये थी हमारे पास, ये हमने अल्फ़ा की जगह पे सब्सटीट्यूट कर दी, बाकी का ऐसे ही उतार लेंगे। Plus five beta is equals to one. अब ये जो टू है ये इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, सेवन अपॉन फाइव से भी और बीटा से भी, तो हम इस टू को मल्टीप्लाई करके ब्रैकेट को खोल लेते हैं। सेवन टू ज़ा फोर्टीन अपॉन फाइव ऐसे ही लिख लेते हैं, और ये बीटा को टू से मल्टीप्लाई करा, ये आ गया टू बीटा, ये हो गया प्लस फाइव बीटा, हमने ऐसे ही उतार लिया, is equals to one. Five beta में से टू बीटा माइनस कर दें, थ्री बीटा आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। हम यहाँ लिख लेते हैं थ्री बीटा प्लस बड़े का साइन आएगा, और ये जो फोर्टीन अपॉन फाइव है इधर प्लस है, इक्वल के दूसरे साइड पे वन के पास चला जाएगा, क्या हो जाएगा वन माइनस फोर्टीन अपॉन फाइव। देखिए ये जो प्लस के साथ था ना फोर्टीन अपॉन फाइव, मैं इक्वल के इस साइड पे वन के पास ले आई, तो ये हो गया माइनस फोर्टीन अपॉन फाइव। वन को हम छोड़ेंगे नहीं क्योंकि वन हमारे बहुत काम आएगा अभी, अगर हम यहाँ वन नहीं लिखेंगे तो हमारा ये गलत हो जाएगा। हम लिखते हैं three beta will be equals to, हम यहाँ निकालेंगे एल सी एम, फाइव वन ज़ा फाइव, एल सी एम आ जाएगा। इस फाइव को इस वन से डिवाइड करा, हमारे पास क्या आएगा, फाइव आंसर आएगा। उस फाइव को इस वन से मल्टीप्लाई करें, ऊपर आ जाएगा फाइव। ये वाला माइनस उतार लेते हैं। इस फाइव को, इस फाइव को अब इस फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा वन। वन को इस फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, वन फोर ज़ा वन फोर्टीन ज़ा फोर्टीन। देखिए मैंने क्या करा, फाइव का एलसीएम निकाला, इस फाइव को इस वन से डिवाइड करा, आंसर फाइव आया, फाइव को वन से मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव आ गया। फिर इस फाइव को मैंने इसके डिनोमिनेटर से फाइव से डिवाइड करा, वन आया, तो इसके न्यूमरेटर से आंसर से मल्टीप्लाई करा, वन फोर्टीन ज़ा फोर्टीन आ गया। फोर्टीन में से फाइव निकालें, कितना आ जाएगा हमारे पास, फोर्टीन में से हम फाइव निकालेंगे, हमारे पास आ जाएगा माइनस नाइन अपॉन फाइव, ठीक है। अब ये देखिए हमारे पास थ्री बीटा की वैल्यू आ गई है, हमें अभी इसकी बीटा की निकालनी है। ये इसको हम बीटा को ऐसे कर लेते हैं, थ्री यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाके डिवाइड हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे आके डिवाइड हो जाएगा, ऐसे कर लीजिए। ठीक है, अब, अब ये जो थ्री हमारे पास है, इस थ्री से हम इसको नाइन को कैंसिल कर देंगे। थ्री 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 वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन, अब थ्री को वन से मल्टीप्लाई करा, हमारे पास आ गया थ्री और फाइव वन ज़ा फाइव, तो हमारे पास बीटा की वैल्यू आ गई माइनस थ्री अपॉन फाइव। ये जो माइनस है ये भी नीचे आएगा। ये जो minus three upon five beta की वैल्यू आई है, ये हम जो इक्वेशन थी हमारी, इसको हमने वन का नाम दे दिया और इस इक्वेशन में इसको सब्सटीट्यूट करेंगे। देखिए जब हम यहाँ पे बीटा की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे हमारे पास अल्फा की वैल्यू आ जाएगी। इसको हम कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो बीटा की वैल्यू मैं दोबारा उतार लेती हूँ। Beta is equals to minus three upon five है। तो now put the value of beta in equation one. हमने वन में, हमने इसको वन का नाम दिया, कोई भी नाम दे सकते हैं आप। वन में इसको सब्सटीट्यूट करते हैं। तो वन हमारे पास क्या आती है, हमारे पास थी alpha is equals to seven upon five minus beta. अब ये अल्फा ऐसे ही उतारते हैं, सेवन अपॉन फाइव भी ऐसे उतारते हैं और माइनस भी ऐसे उतार लिया। बीटा की वैल्यू जो है वो यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे। बीटा की वैल्यू है माइनस थ्री अपॉन फाइव। ठीक है, अब ये देखें सेवन अपॉन फाइव ऐसे ही उतार लें, minus minus plus three upon five हमारे पास आ गया। अब ये हमारे पास नीचे जो है फाइव आ गया दोनों के पास, इसका एलसीएम कर लेते हैं, फाइव ही आएगा। और जब नीचे डिनोमिनेटर सेम होता है तो बस ऊपर वाली वैल्यूज ऐसे ही प्लस माइनस हो जाती हैं। हमारे पास आ गया alpha is equals to ten upon five. अब फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो हमारे पास अल्फा की वैल्यू आ गई टू। ठीक है, ये अब अल्फा की वैल्यू आ गई। बीटा की भी निकाल लिया हमने, देखें ये रही बीटा की और ये आ गई अल्फा की। दोनों वैल्यूज़ को हम इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर देंगे, अल्फा और बीटा की वैल्यू को, तो हमारे पास के की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, के की वैल्यू फाइंड करनी थी ना, क्वेश्चन में कहा ही के की वैल्यू फाइंड करना था, तो इसको पहले इक्वेशन को बना भी सकते हैं और इसी कंडीशन में भी कर सकते हैं। इसी में भी कर लेते हैं हम, ये भी कोई मुश्किल नहीं है, इसी के अंदर सब्सटीट्यूट कर देंगे। ठीक है, नाउ सब्सटीट्यूट द वैल्यू या put the value of alpha and beta in product of root. ठीक है, किसके अंदर पुट करेंगे हम, लिखेंगे alpha beta is equals to k minus two upon five. अब अल्फा और बीटा की वैल्यू क्या है हमारे पास, अल्फा की वैल्यू हमारे पास है टू, बीटा की वैल्यू हमारे पास है माइनस थ्री अपॉन फाइव। ठीक है, हमें अभी ये भी निकालिए, के ऐसे ही लिखते हैं, माइनस टू भी ऐसे ही लिखते हैं और फाइव भी ऐसे ही लिखते हैं। अब इसको आपस में मल्टीप्लाई कर लें, ये आ जाएगा plus minus minus six upon five is equals to, और यहाँ पे फाइव जो है डिवाइड हो रहा है, इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे रह जाएगा सिर्फ के माइनस टू। ये जो फाइव है यहाँ डिवाइड हो रहा था, इधर जाके मल्टीप्लाई हो गया। पहले हमने सबसे पहले <clears throat> माइनस थ्री को टू से मल्टीप्लाई करा, plus minus minus six upon five आ गया। ये फाइव यहाँ डिवाइड हो रहा था, इक्वल की साइड पर आके मल्टीप्लाई हो गया, और के माइनस टू यहाँ पे बाकी रह गया बस, ठीक है। अब ये भी, ये फाइव से फाइव को कैंसिल कर दें, यहाँ पे बच गया हमारे पास minus six is equals to k minus two. इससे तो और भी ईजी हो गया। के को हम यहीं छोड़ देते हैं और माइनस सिक्स भी अपनी जगह पर ही है, ये अपनी जगह पर है, ये भी अपनी जगह पर है, सिर्फ मैंने इधर उधर कर दिया, राइट राइट लेफ्ट कर दिया। माइनस टू जो है सिक्स के पास आएगा, क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। माइनस सिक्स में से प्लस टू माइनस कर दें, माइनस फोर। देखिए हमारे पास के की वैल्यू आ गई। के की वैल्यू क्या है, माइनस फोर। हमने इसका आंसर फाइंड कर लिया।
क्वेश्चन नंबर फाइव का पार्ट टू करेंगे। इक्वेशन हमें गिवन है three x square minus two x plus seven k plus two is equals to zero और कंडीशन हमें गिवन है seven alpha minus three beta will be equals to eighteen. Condition हम बाद में अप्लाई करेंगे, पहले हम रूट्स निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं a is equals to x square के साथ कोएफिशिएंट है थ्री, तो हम लिखेंगे a is equals to three, x के साथ है minus two, b will be equals to minus two, और ये जो सेवन के प्लस टू है ये होगी कांस्टेंट यानी सी की value, c will be equals to seven k plus two. अब हम निकालते हैं sum of root alpha plus beta is equals to minus b upon a. Alpha plus beta will be equals to minus, ये वाला माइनस लिखा और फिर बी की वैल्यू है माइनस टू ब्रैकेट में लिख दी, ए की वैल्यू है थ्री, थ्री लिख दिया, तो हमारे पास आ गया alpha plus beta is equals to minus minus plus two upon three, ठीक है। अब यहाँ पे हम इसी तरह प्रोडक्ट ऑफ रूट भी निकाल लेते हैं। Alpha multiply by beta is equals to c upon a. Product of root is equals to c की वैल्यू है हमारे पास seven k plus two upon a की वैल्यू है हमारे पास थ्री, ठीक है। अच्छा, अब जो है इसमें अगर हम कंडीशन को देखते हैं तो कंडीशन में हमें अल्फ़ा की वैल्यू चाहिए और बीटा की वैल्यू चाहिए, जबकि हमारे पास इसमें अल्फ़ा की और बीटा की वैल्यू नहीं है, तो हम इसलिए इस इक्वेशन को आगे और करेंगे। हम करेंगे इसको अल्फ़ा की वैल्यू निकालेंगे, अल्फ़ा को अकेला कर लेंगे, बीटा को इक्वल के दूसरी तरफ टू अपॉन थ्री के पास ले जाएंगे, ठीक है, इक्वल्स टू अपॉन थ्री। और बीटा यहाँ प्लस हो रहा था, इधर जाके माइनस हो जाएगा। अभी हमारी इक्वेशन बन गई है, इक्वेशन नंबर वन इसको नाम दिया, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है वन ही दें। ये जो इक्वेशन बनी है इससे एल, इसमें जो अल्फ़ा की वैल्यू आ रही है वो हम इस कंडीशन में, गिवन कंडीशन के अंदर सब्सटीट्यूट करेंगे। अब हम लिख लेते हैं गिवन कंडीशन इज, गिवन कंडीशन कुछ भी लिख सकते हैं, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन भी लिख सकते हैं। गिवन कंडीशन इज, कंडीशन हमें क्या गिवन है यहाँ लिख लेते हैं, seven alpha minus three beta is equals to eighteen हमें गिवन है। तो हम यहाँ पे इसको फिर उतारते हैं, seven alpha minus three beta is equals to eighteen. अब इसमें हम ये अल्फ़ा की जो वैल्यू है ये वाली वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे। जो अल्फ़ा की वैल्यू निकली ना two upon three minus beta, यहाँ अल्फ़ा की जगह लिखेंगे तो सेवन को ऐसे ही छोड़ देते हैं, ब्रैकेट देते हैं, two upon three minus beta, ये हमने ये पूरी वैल्यू अल्फ़ा की जगह पे उतार ली। ये माइनस थ्री बीटा ऐसे ही उतार लेते हैं, इज इक्वल्स टू एटीन।
अब ये जो सेवन है इस टू अपॉन थ्री से भी मल्टीप्लाई होगा और बीटा से भी होगा। तो हम करते हैं सेवन टू ज़ा फोर्टीन अपॉन थ्री माइनस सेवन को बी से करेंगे सेवन बीटा आ जाएगा, minus three beta is equals to eighteen. Fourteen upon three को ऐसे ही छोड़ दें, माइनस सेवन और माइनस थ्री कितना हो जाएगा, minus minus plus ten beta, ten beta is equals to eighteen. अब ये जो टेन बीटा है इसको इक्वल के उस तरफ ले जाते हैं और एटीन को इस तरफ ले आते हैं। फोर्टीन अपॉन थ्री ऐसे ही लिखते हैं, एटीन यहाँ प्लस हो रहा है, इसके पास आके माइनस हो जाएगा, इक्वल डालते हैं और ये टेन बीटा जो है इस तरफ था, इस तरफ इक्वल के आ जाएगा तो प्लस टेन बीटा हो जाएगा, माइनस था ना प्लस हो जाएगा। ये हमने इसलिए करा ताकि हमारा जो है ये जो बीटा के साथ है इसकी वैल्यू जो है पॉजिटिव हो जाए, इसलिए। अब ये इसको एलसीएम निकाल लेते हैं हम, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन आएगा फोर्टीन, वन थ्री को वन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास क्या आ जाएगा fifty four is equals to ten beta. Fifty four में से फोर्टीन निकालेंगे हमारे पास आंसर आ जाएगा four forty, forty divided by three, fifty four और माइनस के साइन के साथ ना। और ये जो टेन बीटा है ये हम इस साइड पर लिख लेते हैं, ठीक है। अब ये जो टेन है इसको इक्वल के दूसरी तरफ ले जाते हैं, बीटा को ऐसे ही छोड़ देते हैं, माइनस फोर्टी अपॉन थ्री, यहाँ पे टेन मल्टीप्लाई हो रहा था इधर आके डिवाइड हो जाएगा, टेन वन ज़ा टेन, टेन फोर ज़ा फोर्टी, इन दोनों का आपस में हमने कैंसिल कर दिया। हमारे पास बीटा की वैल्यू क्या आ गई, ऊपर रह गया वन, यहाँ पे फोर, फोर वन ज़ा फोर माइनस फोर और नीचे थ्री वन ज़ा थ्री, माइनस फोर अपॉन थ्री हमारे पास बीटा की वैल्यू आ गई। इस बीटा की वैल्यू से अब हम अल्फा की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। लिखते हैं put value of beta is equals to minus four upon three in equation one. Equation one के अंदर हम इसको सब्सटीट्यूट कर देंगे तो अल्फा की वैल्यू आ जाएगी। Alpha is equals to two upon three minus beta था ना, तो हम यहाँ लिखेंगे alpha is equals to two upon three minus, और बीटा की जगह हम लिख देंगे माइनस फोर अपॉन थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे जो है पेज ख़त्म हो गया, मैं नेक्स्ट पेज पे से कंटिन्यू करती हूँ। हमारा आया था alpha is equals to two upon three minus और माइनस फोर अपॉन थ्री, ठीक है ना, यही थी ना बीटा की वैल्यू सब्सटीट्यूट करी थी ये हमने। अब हम इससे अल्फा की वैल्यू निकाल लेते हैं, टू अपॉन थ्री और minus minus plus four upon three. Alpha is equals to, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है, जब डिनोमिनेटर सेम होता है तो बस ऊपर ऐसे ही प्लस माइनस हो जाता है। हमारे पास अल्फा की वैल्यू आ जाएगी सिक्स अपॉन थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये कैंसिल हो गया, अल्फा की वैल्यू आ गई टू। अब ये जो हमारे पास वैल्यू आ गई अल्फा की और बीटा की, ये दोनों वैल्यूज़ हम किस में सब्सटीट्यूट कर देंगे, हम इसको सब्सटीट्यूट कर देंगे प्रोडक्ट ऑफ रूट की इक्वेशन में। तो हम पहले लिख लेते हैं इसको, substitute the value कौन सी वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है हमने, alpha is equals to two and beta is equals to हमारे पास आया था minus four upon three in equation. कौन सी इक्वेशन में, alpha multiply by beta is equals to seven k plus two upon three. ठीक है, अल्फा बीटा के प्रोडक्ट की हमारी ये इक्वेशन बनी थी ना, सी अपॉन ए किया था हमने, ये सी है ये ए है। इस इक्वेशन के अंदर जब हम ए अल्फा बीटा की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे हमें पास के की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें के की वैल्यू ही फाइंड करनी थी। तो अल्फा की वैल्यू हमारे पास क्या है, हमने टू लिख दी, बीटा की वैल्यू हमारे पास है माइनस फोर अपॉन थ्री लिख दी, is equals to seven k ऐसे ही रखते हैं, प्लस टू को भी ऐसे लिख देते हैं और थ्री को भी ऐसे लिख देते हैं। इसको मल्टीप्लाई करते हैं हम, ये हो जाएगी हमारी फोर टू ज़ा eight minus eight upon three is equals to seven k plus two upon three. देखें जब हमारे डिनोमिनेटर इक्वल के दोनों साइड पर अपॉन में इक्वल सेम होता है तो वो ऐसे ही कैंसिल हो जाता है। एक तो सिंपल ये बात है, लेकिन इसको हम करके भी दिखा सकते हैं। कैसे करके दिखा सकते हैं कि ये जो थ्री इसका हमें डिनोमिनेटर ख़त्म करना है ना, तो हम दोनों साइड पे मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई बाय थ्री ऐसे करेंगे। इधर भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, इधर भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। इससे क्या हुआ, ये थ्री से थ्री कैंसिल, ये थ्री से थ्री कैंसिल। जो हम एक साइड पे करते हैं वही दूसरी साइड पे करते हैं। अब हमारे पास यहाँ पे बच गया सिर्फ minus eight is equals to seven k plus two. ठीक है ना, ये कैंसिल हो गया सब। देखिए कितना सिंप्लीफाई हो गया अब ये सेवन के को हम यहीं छोड़ देते हैं और ये माइनस एट अपनी जगह पर ही है, प्लस टू जो है माइनस एट के पास आया, माइनस टू हो गया। सिर्फ मैंने ये राइट का लेफ्ट पे लिख लिया और लेफ्ट का राइट पे लिख लिया ताकि हमारी इक्वेशन ठीक बन सके ना। सेवन के अपनी जगह पर ही है, माइनस एट भी अपनी जगह पर है, प्लस टू जो है उठ के इसके पास आ गया, प्लस से माइनस हो गया, ये हमारे पास बन गया माइनस टेन, माइनस एट और minus two minus ten. K is equals to seven multiply हो रहा है, टेन की तरफ चला जाएगा और डिवाइड हो जाएगा। के की वैल्यू हमारे पास आ रही है माइनस टेन अपॉन सेवन और यही इसका आंसर है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर सिक्स का पार्ट वन है two p plus three x square plus seven p minus five x plus three p minus ten is equals to zero. ये quadratic equation गिवन है और हमें इसमें कंडीशन जो गिवन है वो ये है कि सम ऑफ रूट वो भी फोर के बराबर है और प्रोडक्ट ऑफ रूट दोनों ही फोर के बराबर हैं। तो जाहिर है ये भी फोर के बराबर है और ये भी फोर के बराबर है, तो कंडीशन क्या हो जाएगी हमारे पास, यानी कि sum of root will be equals to product of root के आएंगे। ठीक है, तो हम कंडीशन ये फिर अप्लाई करेंगे। पहले हम इसके सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट निकाल लेते हैं। ए क्या होगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या है हमारे पास टू पी प्लस थ्री, तो a will be equals to two p plus three और एक्स की वैल्यू हमारे पास है सेवन पी माइनस फाइव, तो b will be equals to seven p minus five हो जाएगा।
और थ्री पी माइनस टेन के साथ कोई कोएफिशिएंट नहीं है, इसलिए थ्री पी माइनस टेन जो है वो सी हो जाएगा। सी यानी constant will be equals to three p minus ten के। सही है। अब हमने ए बी सी तो निकाल लिया, अब हम सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट निकाल लेते हैं। Alpha plus beta will be equals to minus b upon a, ठीक। Alpha plus beta will be equals to minus का साइन ऐसे ही उतारते हैं और बी की वैल्यू क्या है हमारे पास, सेवन पी माइनस फाइव पूरी उतार लेंगे। ए की वैल्यू हमारे पास क्या है, टू पी प्लस थ्री, ये पूरी उतार लेंगे। Alpha plus beta will be equals to, अब ये जो माइनस है इन दोनों ब्रैकेट के बाहर है, इस माइनस को इन दोनों के साइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, plus minus minus seven p minus minus plus five divided by two p plus three, ये तो सम ऑफ रूट आ गया। Alpha multiply by beta will be equals to c upon a. C की वैल्यू हमारे पास क्या है, थ्री पी माइनस टेन, और ए की वैल्यू हमारे पास है टू पी प्लस थ्री, हमने सब्सटीट्यूट कर दी। ये हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ रूट आ गया और ये आ गया हमारे पास सम ऑफ रूट। अब हम कंडीशन अप्लाई करते हैं, applying given condition. Given condition हमारे पास थी कि सम ऑफ रूट भी फोर के बराबर है और प्रोडक्ट ऑफ रूट भी फोर के बराबर है, तो जाहिर सी बात है, तो इसका मतलब ये हुआ दोनों की वैल्यू फोर है तो ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए, तो फोर जो है गायब हो जाएगा। हम क्या लिख देंगे, alpha plus beta will be equals to alpha multiply by beta के, sum of root will be equals to sum product of root के, क्योंकि दोनों ही फोर के बराबर हैं। चाहे तो एक बार ऐसे लिख लें, ठीक। तो अब हम लिख देंगे alpha plus beta will be equals to alpha beta के, सही। अब ये हमने कंडीशन लिख ली है। अब कंडीशन के अंदर हम अप्लाई करेंगे इसकी वैल्यूज़। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या है हमारे पास, minus seven p plus five upon two p plus three, ये हमने इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी। और अल्फ़ा मल्टीप्लाई बीटा की वैल्यू हमारे पास क्या है, three p minus ten divided by two p plus three, ये दोनों की वैल्यूज आ गई। ये अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू यहाँ आ गई और यहाँ पे अल्फ़ा मल्टीप्लाई बाय बीटा यानी कि प्रोडक्ट ऑफ रूट की वैल्यू आ गई। अब क्या करेंगे हम, अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। इसको सिंपल करने का तरीका है, दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, दोनों के डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि हमने इसको टू पी प्लस थ्री है, इसके पास भी टू पी प्लस थ्री है, इधर भी टू पी प्लस थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, इधर भी टू पी प्लस थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। मैं आपको करके दिखाती हूँ। टू पी प्लस थ्री से हमने इस पूरे को मल्टीप्लाई कर देना है और नीचे इसका टू पी प्लस थ्री है, देखें ये पूरा मैंने उतार लिया और जो इसका डिनोमिनेटर था उसको इधर से इससे मल्टीप्लाई कर दिया। तो जो हम इधर करते हैं वही उसके दूसरे साइड पे भी करते हैं। ये हमने three p minus ten two p plus three पूरा का पूरा उतार लिया, सही। जो हमने यहाँ पे इसको टू पी प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करा था, यहाँ भी हम टू पी प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया।
ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। यहाँ पे हमारे पास सिर्फ बच गया minus seven p plus five is equals to three p minus ten. ठीक है, अभी तो हमारे पास सिर्फ ये रिमेनिंग हो गया। सेवन पी को इधर ले जाएं और टेन को इधर ले आएँ, फाइव के पास टेन को ले आएँ तो ये माइनस टेन है, यहाँ पे आके प्लस टेन हो जाएगा। थ्री पी अपनी जगह पर ही है, सेवन पी यहाँ माइनस था, यहाँ जाके प्लस हो जाएगा, प्लस सेवन पी हो जाएगा। सेवन पी में थ्री पी प्लस कर दें, हमारे पास आ गया टेन पी, और टेन में फाइव प्लस कर दें फिफ्टीन आ गया। अब पी जो है इधर कर लेते हैं हम इस साइड पे, पी के पास फिफ्टीन अपनी जगह पर ही है, पी के पास टेन मल्टीप्लाई हो रहा था, फिफ्टीन के पास आके डिवाइड हो गया, तो इसको हम सिंप्लीफाई कर देते हैं। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव टू ज़ा टेन, हमारे पास आ गया थ्री अपॉन टू। पी की वैल्यू आ गई थ्री अपॉन टू, यही हमारे पास इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का पार्ट टू कर लेते हैं। पार्ट टू में हमारे पास इक्वेशन गिवन है four x square minus five p plus three x plus seventeen minus nine p is equals to zero. ये तो हमारे पास quadratic equation है। कंडीशन हमारे पास वही सेम गिवन है जो कि पार्ट वन में थी, यानी कि sum of root will be equals to four and product of root will be equals to four, यानी दोनों ही चीज़ें अल्फा प्लस बीटा और अल्फा मल्टीप्लाई बाय बीटा दोनों फोर के बराबर हैं। ठीक है, अब हम इसके सबसे पहले सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट निकालते हैं। उसके लिए हम ए बी सी निकाल लेते हैं। ए क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर के साथ है फोर, तो ए इज इक्वल्स टू फोर हो जाएगा। एक्स के साथ है हमारे पास फाइव पी प्लस थ्री, वो भी पूरे माइनस के साइन के साथ, तो b will be equals to, हम लिखेंगे बाहर minus five p plus three, हम साइन के साथ लेते हैं ना इसकी वैल्यू को हमेशा, तो हमने इसके साइन के साथ ही लिया है। इसके बाद हम सी की वैल्यू लिख लेते हैं। सी की वैल्यू पूरी होगी हमारे पास सेवनटीन माइनस नाइन पी, ये हमारे पास सी की वैल्यू हो गई। इसके बाद हम देख लेते हैं, इसके बाद हम निकाल लेते हैं sum of root and product of root. Alpha plus beta will be equals to minus b upon a. Alpha plus beta will be equals to minus का साइन लिखा, ये जो फॉर्मूले का है, उसके बाद ये हमने उतारेंगे ये पूरा। इसको अगर हम चाहें ना पहले इसको इस साइन के साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, plus minus minus five p और प्लस माइनस माइनस थ्री। ठीक है, इस तरह उतार लेंगे हम। इस तरह करने से सिंपल हो जाएगा। देखिए ये माइनस जो है इसके साथ है, यहाँ पे इस स्टेप पे भी कर सकते थे, plus minus minus five p plus minus minus three, ये हमने पूरा उतार ली बी की वैल्यू, और ये वाला जो इसके साथ माइनस है वो अभी यहाँ पे ही है। अब ए की वैल्यू है इसके नीचे फोर, अल्फा प्लस बीटा कितना हो जाएगा हमारे पास, अब ये इसके साइन माइनस का है, इन दोनों से मल्टीप्लाई कर देंगे, minus minus plus five p minus minus plus three upon four. हमारे पास इसकी वैल्यू बन गई five p plus three upon four. ये हमारे पास आ गया सम ऑफ रूट। अब इस साइड पे हम निकाल लेते हैं इसका product of root. Alpha multiply by beta will be equals to c upon a, alpha multiply by beta यानी product of root will be equals to c की वैल्यू है सेवनटीन माइनस नाइन पी और ए की वैल्यू है फोर। ये हमारे पास आ गई प्रोडक्ट, सम भी आ गया प्रोडक्ट भी आ गया। अब हम ये कंडीशन अप्लाई करते हैं, अप्लाई गिवन कंडीशन हमने अप्लाई कर दी। गिवन कंडीशन जो भी हमें कंडीशन गिवन थी वो हमारे पास क्या थी कि अल्फ़ा प्लस बीटा वो भी फोर है और अल्फ़ा मल्टीप्लाई बीटा भी फोर है, तो हम कितने कर, क्या कर लिख देंगे, alpha plus beta will be equals to alpha multiply by beta, sum of root will be equals to product of root के, क्योंकि दोनों की वैल्यू फोर है। अब इसकी जगह इसकी वैल्यू, इसकी जगह इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देते हैं। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हमारे पास है five p plus three upon four is equals to alpha multiply by beta, यानी प्रोडक्ट ऑफ रूट की वैल्यू हमारे पास है seventeen minus nine p divided by four. ठीक है, अब देखिए मैंने अभी आपको पिछले सवाल में भी बताया था, प्रीवियस क्वेश्चन में भी आपको मैंने बताया था कि जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो वो वैसे ही कैंसिल हो जाते हैं। और शो करने का तरीका क्या होता है कि इस डिनोमिनेटर को ख़त्म करने के लिए जहाँ इस इधर से भी मल्टीप्लाई कर देंगे और इस साइड भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो कैंसिल हो जाएंगे, वो हमें शो करने की ज़रूरत नहीं होती। इस स्टेप को आप स्किप कर सकते हैं, मैं इस सवाल में स्किप कर रही हूँ ताकि आपको पता चले कि स्किप भी किया जा सकता है। तो फोर से फोर कैंसिल हो गया, हम लिखेंगे five p plus three will be equals to seventeen minus nine p, क्योंकि ये भी एक मेथड है ना कि शो करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए एक सवाल में मैंने आपको शो करके दिखा दिया, एक में बगैर शो करे आपको बता रही हूँ ताकि आपको दोनों तरीके आते हों, आपको जिस तरह ईजी लग रहा हो आप उसको फॉलो कर लीजिएगा। अब फाइव पी के पास नाइन पी को इधर ले आते हैं हम, तो यहाँ माइनस है, इधर आके प्लस नाइन पी हो जाएगा। सेवनटीन अपनी जगह पर है, प्लस थ्री इसके पास जाके माइनस थ्री हो गया। नाइन और फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टीन, फोर्टीन पी हो गया। सेवनटीन में से आप थ्री निकाल दें, फोर्टीन आ जाएगा। पी को यहाँ पे हम सेपरेट कर लेते हैं, इसके पास फोर्टीन मल्टीप्लाई हो रहा था, इधर जाके इक्वल के दूसरी साइड पे जाके डिवाइड हो गया, फोर्टीन से fourteen cancel, P will be equals to one. हमारे पास पी की वैल्यू आ गई है वन। ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व हो गया और हमारी पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। उम्मीद करती हूँ आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके लिए हेल्पफुल रहती हैं मेरी वीडियोस तो आप वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दिया करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़।